पूछता है भारत कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या केस में सबसे बड़ा संदिग्ध कौन है? पूरा देश जानता है, रिया चक्रवर्ती।
पूरे देश में राम मंदिर के लिए बहुत उल्लास है, लेकिन इसी देश में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अयोध्या की तस्वीरें देखकर आज दिन भर दुखी होते रहे, खुश नहीं हुए।
एक अस्पताल बिना एन ओ सी के चल रहा है और आग लगने पर फायर सिस्टम काम नहीं करता है, आठ लोग जलकर मर जाते हैं।
क्या ये राम राज्य है? क्या राम राज्य की यही परिकल्पना है? और जब राम की अयोध्या थी तो क्या ऐसे नफरत की खेती होती थी?
अगर आपको डर लगा है,
नहीं, नहीं।
देश की जनता मेन स्ट्रीम मीडिया से उम्मीद करती है कि उनकी आवाज को सरकार तक पहुंचा, उनसे सवाल करेगा, पर शायद ऐसा कम ही देखने को मिलता है कि मीडिया ने सरकार से किसी मुद्दे पर असल सवाल किए हों। इसके अलावा हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया में जरूरी मुद्दे एक रिपोर्ट बनकर रह जाते हैं और debate किन्हीं और मुद्दों पर ही होती है। आज हम दोनों तरफ के मीडिया में पिछले हफ्ते के पांच डिबेट्स के मुद्दों के बारे में जानेंगे और देखेंगे किसने सरकार से सवाल किया और किन मुद्दों पर। पहले बात करते हैं रिपब्लिक टीवी के वरिष्ठ पत्रकार Arnab गोस्वामी की। आइए जानते हैं उन्होंने किन मुद्दों पर debate की। पहला, सुशांत केस में गुनहगारों की रक्षक मुंबई पुलिस। दूसरा, आई सच की बारी, दिशा के हत्यारे सुशांत के दुश्मन। तीसरा, आखिर किसे बचाने के लिए सुशांत को मारा। चौथा, सुशांत केस में सबसे बड़ी गवाही। और पांचवा, मुंबई पुलिस का झूठ पकड़ा गया। Arnab अपनी debate में कुछ गिने चुने मुद्दे ही उठाते दिखाई देते हैं, पर इस बार Arnab सुशांत सिंह राजपूत के मुद्दे पर काफी सक्रिय दिख रहे हैं। पिछले हफ्ते की अगर debate देखें तो तकरीबन हर debate सुशांत सिंह राजपूत के मुद्दे को लेकर ही हुई है। इसमें वह मुंबई पुलिस और रिया पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
पूछता है भारत कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या केस में सबसे बड़ा संदिग्ध कौन है? पूरा देश जानता है, रिया चक्रवर्ती। रिया चक्रवर्ती, लेकिन वो आज तक गिरफ्तार नहीं हुई। जानते हैं क्यों दोस्तों? क्योंकि उसकी पहुंच मुंबई पुलिस तक है। मुंबई पुलिस के डी सी पी अभिषेक त्रिमुखे रिया चक्रवर्ती से हर बार फोन पर बात करते थे। इसकी डिटेल मेरे पास है। अगर पुलिस फोन पर रिया से पूछताछ कर रही थी तो बताइए मुझे, क्योंकि पूछता है भारत। अट्ठाईस सेकंड उनतीस सेकंड की बातचीत में कौन सी पूछताछ होती है? अरे परमबीर सिंह, शक इस बात का कि आप लोग सुशांत के हत्यारों के संपर्क में हैं।
अब बात करते हैं जी news के वरिष्ठ पत्रकार sudhir चौधरी की। sudhir अपने शो डी एन ए के जरिए जानकारी तो देते हैं, पर ज्यादातर मुद्दे hindu muslim से मिलते जुलते ही उठाते हैं। आइए देखते हैं उन्होंने पिछले हफ्ते डिबेट्स किन मुद्दों पर किए। पहला, केरल के कोझिकोड में हुए विमान हादसे का विश्लेषण। दूसरा, तुष्टीकरण की राजनीति का डी एन ए टेस्ट। तीसरा, भूमि पूजन से धर्मनिरपेक्षता खतरे में कैसे।
चौथा, श्री राम भारत के आदर्शों में हैं। और पांचवा, अयोध्या में लिखा गया भारत का भविष्य। sudhir ने अपने शो के जरिए भूमि पूजन पर हो रही राजनीति को hindu muslim एंगल से जोड़ दिया।
पूरे देश में राम मंदिर के लिए बहुत उल्लास है, लेकिन इसी देश में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अयोध्या की तस्वीरें देखकर आज दिन भर दुखी होते रहे, खुश नहीं हुए। ये लोग भारत की धर्मनिरपेक्षता की दुहाई दे रहे हैं और इसी के लिए आंसू बहा रहे हैं। ये वो लोग हैं जो सत्तर साल तक भारत को नकली धर्मनिरपेक्षता सिखाते रहे, जबकि ये लोग जानते हैं कि देश के करोड़ों लोगों ने राम मंदिर का अपना अधिकार एक लंबे आंदोलन और लंबी कानूनी लड़ाई के बाद जीता है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जीता है। इसके बावजूद ये लोग ना तो सुप्रीम कोर्ट को मान रहे हैं और ना ही इस देश के संविधान को मानने के लिए तैयार हैं। आज यही लोग बाबरी मस्जिद जिंदा है जैसे Twitter ट्रेंड करवा रहे थे। इसमें खुद को धर्मनिरपेक्ष बताने वाले बुद्धिजीवी थे, पत्रकार थे, नेता भी थे, जो muslim कट्टरपंथियों को बढ़ावा दे रहे थे कि और उनसे हमदर्दी जता रहे हैं।
इसके अलावा sudhir ने अपने शो के जरिए राम मंदिर पर हो रही सियासत को इतिहास से जोड़ा और उसमें भी hindu और muslim का जिक्र किया।
वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत तो आजाद हो गया, लेकिन तब भी हमारे देश में पांच सौ पैंसठ ऐसी रियासतें थीं जिन्हें भारत में रहने, pakistan के साथ जाने या फिर स्वतंत्र रहने का विकल्प दिया गया था। ऐसी ही एक रियासत थी जिसका नाम था जूनागढ़ और जूनागढ़ के शासक का नाम था नवाब महाबत खान। जूनागढ़ में बहुसंख्यक आबादी हिंदुओं की थी और इसकी pakistan से कोई सीमा भी नहीं मिलती थी और उसने यह तय किया कि वो भारत नहीं pakistan के साथ मिलेंगे। सरदार पटेल को यह बात पसंद नहीं आई और भारत ने अपनी सेना भेजने की तैयारी वहां पर कर ली। हैदराबाद और जूनागढ़ में शासक मुसलमान थे, लेकिन बहुसंख्यक आबादी hindu थी। फिर भी इन लोगों ने आजाद रहने और pakistan के साथ जाने का फैसला किया। लेकिन राम मंदिर के निर्माण की पीड़ा pakistan को भी बहुत हो रही है और pakistan ने एक नया राजनीतिक नक्शा जारी करते हुए जिसमें जूनागढ़ और कश्मीर दोनों को pakistan का हिस्सा बनाया गया है।
अब बात करते हैं उस मीडिया की जो अक्सर जनता के मुद्दे उठाकर सरकार से सवाल करता है। पहले बात करते हैं एनडीटीवी के वरिष्ठ पत्रकार ravish kumar की। पहले जानते हैं कि उन्होंने किन मुद्दों पर debate किए। पहला, रविंद्रनाथ टैगोर का राष्ट्रवाद और आज का समय। दूसरा, कैग रिपोर्ट कम क्यों, देर से क्यों। तीसरा, राम मंदिर के भूमि पूजन का सार समग्र। चौथा, बीते एक साल में क्या कुछ हुआ कश्मीर घाटी में। और पांचवा, अहमदाबाद कोविड हॉस्पिटल में आग लगने से आठ मरीजों की मौत। ravish kumar ने अपने शो के जरिए रविंद्रनाथ टैगोर के प्लेग के बारे में बताया, जिसे तकरीबन एक सौ बीस साल पहले लिखा गया था। इसमें एक राजा और संत की मंदिर निर्माण पर बातचीत का जिक्र है।
सात अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस को रविंद्रनाथ टैगोर का निधन हुआ था। इन अस्सी सालों में टैगोर का रचना संसार फैला ही है।
एक सौ बीस साल पहले पाँच अगस्त के ही दिन लिखी उनकी रचना टैगोर के पाठक संसार में घूमने लगी, जिसमें टैगोर लिखते हैं कि मंदिर में कोई भगवान नहीं है। यह एक संत और राजा के बीच का प्रसंग है। संत के मुख से सुनकर राजा क्रोधित हो जाता है, कहता है मंदिर निर्माण के सभी कर्मकांड पूरे करने के बाद हमने दो लाख स्वर्ण मुद्राएं लुटा दी और आप कहते हैं कि मंदिर में भगवान नहीं है। संत कहते हैं कि जिस साल आपकी बीस लाख प्रजा भयंकर सूखे से त्रस्त हो, लोगों के पास खाने के लिए अनाज ना हो, उस साल में आपने दो लाख स्वर्ण मुद्राएं खर्च कर भव्य मंदिर का निर्माण किया। उस दिन भगवान ने कहा कि मेरे घर की बुनियाद मूल्यों पर है, सत्य, शांति, करुणा, प्यार से बना है मेरा घर।
इसके अलावा रवीश ने अपने शो के जरिए अहमदाबाद के कोविड हॉस्पिटल में लगी आग का जिक्र किया और सरकार की नाकामियों पर सवाल भी किए।
अहमदाबाद के श्रेय अस्पताल में छह अगस्त की सुबह साढ़े तीन बजे आग लग गई। आठ मरीज जलकर मर गए। ये अस्पताल कोविड का है और इसमें इलाज करा रहे मरीज कोविड से संक्रमित थे। आग अस्पताल के आई सी यू में लगी थी और मारे गए सभी मरीज आई सी यू में ही भर्ती थे। अस्पताल के कर्मचारी की पी पी ई सूट में आग लग गई है, जिससे वह बुरी तरह जल गया है। कई मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट कराया गया है। मरने वाले लोग सिर्फ संख्या नहीं हैं, उनके नाम भी हैं। अहमदाबाद मिरर की पत्रकार दीपल त्रिवेदी ने ट्वीट किया है कि अस्पताल का फायर सिस्टम काम ही नहीं कर रहा था। इस अस्पताल के पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट तक नहीं है। इसके मालिक भारत महंत पिछले साल प्रधानमंत्री मोदी की मौजूदगी में congress से bjp में शामिल हो गए थे। एक अस्पताल बिना एन ओ सी के चल रहा है और आग लगने पर फायर सिस्टम काम नहीं करता है। आठ लोग जलकर मर जाते हैं।
अब बात करते हैं सीनियर पत्रकार अजीत अंजम की। अजीत अंजम अक्सर हर मुद्दे पर सरकार से सवाल करते हैं। आइए देखते हैं उनके द्वारा उठाए गए मुद्दे कौन से थे। पहला, कोझिकोड प्लेन क्रैश, हादसे होते रहे, डी जी सी ए सोता रहा। दूसरा, मोदी राज में सच को ऐसे डिलीट भी कर दिया जाता है। तीसरा, मोदी का भूमि पूजन, पंद्रह अगस्त से पांच अगस्त की तुलना और फर्क। चौथा, अयोध्या में राम मंदिर भूमि पूजन, मोदी का राम राज्य वर्सेस गांधी का राम राज्य। और पांचवा, बाबरी डेमोलिशन केस में आडवाणी और जोशी के बयान झूठे, फंसेंगे तो मोदी बचाएंगे। अजीत अंजम ने अपने एक शो में गांधी के राम राज्य और मोदी के राम राज्य की बात की और ये जानकारी भी दी कि गांधी जी के मुताबिक राम राज्य क्या था।
गांधी ने राम राज्य को लेकर क्या कहा था? राम राज्य से मेरा अभिप्राय hindu राज से नहीं है। राम राज्य से मेरा अभिप्राय दैवी राज्य अर्थात ईश्वर का साम्राज्य है। मेरी दृष्टि में राम और रहीम एक है। एक और जगह उन्होंने कहा है, छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को एक प्रार्थना सभा में गांधी ने कहा था, जिस आदमी की कुर्बानी की भावना अपने संप्रदाय से आगे नहीं बढ़ती वो खुद तो स्वार्थी है ही, अपने संप्रदाय को भी स्वार्थी बनाता है। मैंने अपने आदर्श समाज को राम राज्य का नाम दिया है। कोई यह समझने की भूल न करे कि राम राज्य का अर्थ है हिंदुओं का शासन। और जब राम राज्य की बात करते हैं, जैसे योगी का एक बयान मैं देख रहा था दो हज़ार सत्रह में, उन्होंने कहा था कि दो हज़ार उन्नीस तक राम राज्य आ जाएगा। क्या राम राज्य आ गया? यूपी में आ गया, देश में आ गया? और राम राज्य की यही परिकल्पना है जिसमें नफरत, जिसमें किसी धर्म या किसी समुदाय विशेष को लेकर घृणा, नफरत, क्या ये राम राज्य है? क्या राम राज्य की यही परिकल्पना है? और जब राम की अयोध्या थी तो क्या ऐसे नफरत की खेती होती थी?
तो आपने देखा कि दोनों तरफ के मीडिया के द्वारा उठाए गए मुद्दों में कितना फर्क है। हम उम्मीद करेंगे कि हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया भी जनता के मुद्दे उठाकर सरकार से सीधे सवाल करेगा और जनता को राहत दिलाने की कोशिश करेगा। Bureau report, Punjab today T V.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.